नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Kuchaman online classes पर। सबसे पहले आपसे यही कहना चाहता हूं कि इस वीडियो को सबसे पहले जो साथी लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करेगा, ये मान के चलो कि इस बार उसका 2024 में सिलेक्शन पक्का है। दोस्तों हम देख रहे हैं rajasthangk के 9000 क्वेश्चन, rajasthangk के कंप्लीट 9000 क्वेश्चन देख रहे हैं, जिसके अंदर rajasthankalasanskriti के 2500 क्वेश्चन रहने वाले हैं। हर एक क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट रहेगा। और पहले बता देता हूं कि आर्ट एंड कल्चर के जो क्वेश्चन रहेंगे उनकी संख्या 2500 रहेगी, हिस्ट्री के क्वेश्चनों की संख्या 2500 रहेगी, जियोग्राफी के क्वेश्चनों की संख्या 2500 रहेगी और पॉलिटी के क्वेश्चनों की संख्या 1500 रहेगी। कर लो योग 9000। ये 9000 क्वेश्चन और इनकी पीडीएफ Kuchaman Online Classes ऐप पर मिलेगी आपके लिए। ये मानकर चलिए कि ये 9000 क्वेश्चन आप देख लेते हैं तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोकेगा। rajasthangk सुपर प्रहार में आज हमारे रहने वाला है rajasthankalasanskriti का पार्ट टू। चलिए दोस्तों क्वेश्चनों की शुरुआत करते हैं और ये पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। इससे पहले क्वेश्चन को पढ़ने से पहले एक बार वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों। बोरला आभूषण शरीर के किस अंग पर पहना जाता है? कहां पर बताओ? सिर में। ऑप्शन बी यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट, बुलाक आभूषण कहां पहना जाता है? बुलाक, बुलाक नाक का आभूषण होता है। ऑप्शन डी यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट है, बंद गले का बटनदार कोट कहां पहना जाता है? बंद गले का बटनदार कोट, जोधपुरी कोट पैंट, नाम तो सुना होगा, वो ही है ये। तो ऑप्शन ऐसा ही रहेगा, जोधपुर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरुषों द्वारा कान में पहना जाने वाला आभूषण। पुरुष कान के अंदर कौन सा आभूषण पहनते हैं? मुर्कियां या मुर्किए। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच है, मोसर कहलाता है। एक नाम जोसर भी सुना होगा, जोसर का भी नाम सुना होगा आपने, मोसर और जोसर। तो बताइए, मोसर तो कहते हैं मृत्यु भोज को, जोसर भी होता है तो मृत्यु भोज है, लेकिन व्यक्ति जीवित होता है। जीवित व्यक्ति अगर अपना मृत्यु भोज कर देना तो उसे जोसर कहते हैं। नेक्स्ट, राजस्थान में किस सावे पर सर्वाधिक बाल विवाह आयोजित होते हैं? किस पर होते हैं? आखा तीज पर। स ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजपूतों में डावरिया से क्या तात्पर्य है? ये डावरिया क्या होता है दोस्तों? डावरिया होता है कन्या विवाह में कन्या के साथ दान में दिए गए गोला या गोली, उनको कहते हैं डावरिया।
इसे कहते हैं डावरिया। सही ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, किस जनजाति में विवाह के अवसर पर वर पक्ष द्वारा वधु पक्ष को बारह बछड़े दिए जाते हैं और बारह थान कपड़ा दिया जाता है? किसमें दिया जाता है? तो सही रहेगा ऑप्शन बी, ग्रासिया जनजाति के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शहर को विश्व स्तरीय हेरिटेज शहर का दर्जा दिया गया है, किसको दिया गया है? तो सही रहेगा बी ऑप्शन जयपुर को। किसको? जयपुर को। नेक्स्ट है, फिल्म सिटी और हाथी गांव कहां विकसित किए गए? फिल्म सिटी और हाथी गांव कहां पर? जयपुर ग्रामीण में, जयपुर ग्रामीण जिले के अंदर। नेक्स्ट है, सांस्कृतिक दृश्य के रूप में किस क्षेत्र या क्षेत्रों को विकसित किया गया है? सांस्कृतिक दृश्य के रूप में इनमें किया गया है, एक तो घाट का गुणी है और एक आमेर का किला है। ऑप्शन ए सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, हेरिटेज होटल का संचालन कितने वर्ष से अधिक पुराने महल या हवेलियों व किलों में किया जा रहा है? कितने वर्ष से पुराने? पचहत्तर, सेवेंटी फाइव वर्ष पुराने महलों के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिस महल में आधे कमरे वातानुकूलित हो, घुड़सवारी हो, तरणतल हो, गोल्फ हो, टेनिस लॉन की सुविधाएं हो, क्षेत्रीय व कॉन्टिनेंटल व्यंजन की प्रस्तुति हो, उसे किस होटल का दर्जा दिया जाता है? किसका? उसे दिया जाता है हेरिटेज ग्रैंड होटल का। तो ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, वर्तमान में राजस्थान के पर्यटन विभाग का सूत्र क्या है? क्या है दोस्तों? पधारो मारे देश, पधारो मारे देश दोस्तों। नेक्स्ट है, नृत्य की कथक शैली का आविम घराना, नृत्य की कथक शैली का आविम घराना है जयपुर घराना। सी ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, राग मंजरी, रागमाला जैसे प्रसिद्ध संगीत ग्रंथों के रचयिता कौन थे? कौन थे दोस्तों? पुंडरीक विट्ठल थे। कौन थे? पुंडरीक विट्ठल। नेक्स्ट है, राग मंजरी, सेम ही क्वेश्चन वापस रिपीट हुआ है। क्वेश्चन नंबर सोलह, क्वेश्चन नंबर सत्रह सेम ही है, तो बता दीजिए जल्दी से कहां पर है इसका ऑप्शन सही। सही उत्तर आपको यहां पर कमेंट करना है। तो राग मंजरी के रचयिता की हम बात कर रहे हैं, कौन है दोस्तों बताइए जल्दी से। सही रहेगा आपका ऑप्शन डी यहां पे पुंडरीक विट्ठल। कौन है? पुंडरीक विट्ठल दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मरुभूमि के लोकगीत उनकी किस भावना के परिचायक है? किसके हैं दोस्तों? मरुभूमि के लोकगीतों की बात हो रही है, तो उमंग, वियोग और हृदय की पीड़ा तीनों से, तो समस्त वर्णित विकल्प यानी डी ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन है, गौरी देवी जिस गायन शैली से संबंधित थी, गौरी देवी किस गायन शैली से संबंधित थी दोस्तों बता दीजिए। तो ऑप्शन बी मांड शैली से। किससे? मांड शैली से। नेक्स्ट है, श्रावण माह के दौरान राजस्थानी महिलाओं द्वारा गाए जाने वाले लोकप्रिय लोकगीत का नाम क्या है? बात यहां पर श्रावण महीने की हो रही है तो सही है आपका तीज, तीज का त्योहार, तो तीज के लोकगीत श्रावण महीने में। नेक्स्ट है, गणिका चित्रण के लिए प्रसिद्ध चित्र शैली। गणिका, गणिका मतलब होता है वेश्या, और वेश्या चित्रण शैली के लिए प्रसिद्ध है अलवर शैली। ऑप्शन दस सही रहेगा। नेक्स्ट, श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी का चित्रांकन किसने किया था? किसने किया था दोस्तों? कमल चंद्र ने। ऑप्शन एस सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाथद्वारा शैली का मुख्य रंग कैसा है? नाथद्वारा शैली का मुख्य रंग है हरा व पीला। कैसा है? हरा व पीला दोस्तों। नेक्स्ट है, एरिक डिक्सन व फैयाज अली को किस चित्रकला शैली को लोकप्रिय बनाने का श्रेय दिया जाता है? किसको लोकप्रिय बनाने का श्रेय दिया जाता है? किशनगढ़ शैली को। ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थानी चित्रकला अजंता व व्याध से प्रत्युत्पन्न है। राजस्थानी चित्रकला अजंता व व्याध से प्रत्युत्पन्न है, यह कथन किसका है दोस्तों? यह कथन है पंडित द्वारका प्रसाद शर्मा का। ऑप्शन ए यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनहरे रंग वाली चित्रकला शैली है। सुनहरे रंग वाली चित्रकला शैली कौन सी है? तो आपका सही रहेगा ऑप्शन ए यहां पर बूंदी शैली। कौन सी? बूंदी शैली दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाबू प्रकाश पुस्तक के रचयिता कौन है? ऐसा क्वेश्चन है जो सर्वाधिक एग्जामों में आता रहता है और सही रहेगा ऑप्शन बी आसिया मोडजी। आसिया मोडजी, ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रामदेव जी के भोपे कहलाते हैं, कामड़ कहलाते हैं, गोडल्ले, पुजारी या सेवादार? रामदेव जी के भोपे क्या कहलाते हैं? जो पूजा करता है, पुजारी होता है, वो तो गोडला कहलाता है, लेकिन यहां पर बात भोपू की हो रही है। भोपा कामड़ जाति का होता है, कामड़ कहलाते हैं वो। ऑप्शन ए यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डालीबाई का मंदिर कहां पर स्थित है? डालीबाई ने समाधि कब ली थी? आजकल क्वेश्चन ज्यादा पूछा जा रहा है एग्जाम में। भाद्रपद शुक्ल दशमी को, जहां पर रामदेव जी समाधि ले रहे थे वहीं पर, मतलब रामदेवरा के अंदर। ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देवी के दीपक की ज्योति से केसर टपकती है? यह क्वेश्चन भी एग्जामों में बहुत रिपीट होता है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, और सही रहेगा ऑप्शन बी आपका आई माता के जो मंदिर में दीपक होता है उसकी ज्योत से केसर टपकता है। नेक्स्ट है, गोगा जी के थान सामान्यतः किस पेड़ के नीचे बनाए जाते हैं? गोगा जी के थान बनाए जाते हैं खेजड़ी वृक्ष के नीचे, तो ब ऑप्शन यहां पे सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, महमूद गजनवी से युद्ध करने वाले lok devta, महमूद गजनवी से युद्ध पाबूजी ने किया था या गोगा जी ने किया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और सही रहेगा आपका ऑप्शन दे गोगा जी ने। गोगा जी ने दोस्तों। एक क्वेश्चन आता है गोगा राखड़ी।
जो रिपीट होता है आपके लिए। ये गोगा राखड़ी क्या है दोस्तों? आपका कमेंट चाहता हूं इस पे। गोगा राखड़ी क्या होती है जल्दी से कमेंट करके बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोगा जी का प्रमुख मेला गोगा मेड़ी जो हनुमानगढ़ में है भरता है, जबकि दूसरा मेला कहां भरता है? तो नया जिला बना एक, फलोदी भी बना है, लेकिन फलोदी गोगा जी से जुड़ा हुआ नहीं है, पाबू जी से जुड़ा हुआ है। कोलूमंड पाबू जी का जन्म स्थान है। सांचौर, सांचौर में गोगा जी की ओल्डी, ये गोगा जी की ओल्डी है कहां पर? किल्लेरियों की डाणी है, किल्लेरियों की, किल्लेरियों की डाणी सांचौर में। समझ गए? नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रसिद्ध विमल वसई व लूणा वसई मंदिर कहां स्थित है? प्रसिद्ध विमल वसई व लूणा वसई, ये जब आप आबू पर्वत पर जाओगे, गुरु शिखर देखने जाओगे तो आपको देखने को मिलेंगे। यानी आबू पर्वत, ऑप्शन एस, ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोधपुर के निकट ओसिया, ओसिया के जो मंदिर है ये समूह किसकी देन? ओसिया में जो मंदिर बने हुए हैं ये गुर्जर प्रतिहारों के द्वारा बनाए गए हैं। गुर्जर प्रतिहार पढ़ोगे तो उनके मंदिर सर्वाधिक ओसिया में बने थे दोस्तों। नेक्स्ट है, रंगनाथ मंदिर कहां स्थित है? रंगनाथ मंदिर है पुष्कर में। कहां पर है? पुष्कर में। ऑप्शन है सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपुरम आकृति के लिए प्रसिद्ध रंगनाथ मंदिर पुष्कर का निर्माण सेठ पूरणमल के द्वारा कब करवाया गया था? कब करवाया गया था दोस्तों? तो सही रहेगा ऑप्शन है अठारह ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से गुर्जर प्रतिहार कालीन मंदिर युग्मों का then कौन कौन से मंदिर है जो गुर्जर प्रतिहार काल में बने? पहला है आड़ का आदिवरा मंदिर, आभानेरी का हर्षद माता मंदिर, राजौरगढ़ का नीलकंठ महादेव मंदिर और ओसिया का हरिहर मंदिर। चारों के चारों मंदिर गुर्जर प्रतिहार काल के मंदिर है। ऑप्शन ए एक दो तीन चार यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट है, पुष्कर के अतिरिक्त राजस्थान में दूसरा ब्रह्मा मंदिर कहां पर है? पुष्कर के अतिरिक्त राजस्थान का दूसरा ब्रह्मा मंदिर है आसोतरा में। साथियों आसोतरा कहां पर है? बाड़मेर में। नेक्स्ट है, एक महल जिसका निर्माण किले की भांति किया गया, जहां मजबूत बाहरी दीवारों पर अस्त व्यस्त बुर्ज, गुंबद, खुली छतें, मुख्य सहित पहरा चौकियां, परकोटे के तीरंदाजू झीरियां, जिससे सैनिकों के गिर जाने का प्रतिकार किया जा सके, वह कौन सा है दोस्तों? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, और सही रहेगा ऑप्शन बी जूना पैलेस डूंगरगढ़, जूना पैलेस डूंगरगढ़ दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे बड़ा चांदी का पात्र कहां रखा हुआ है?
यह क्वेश्चन 2023 में बहुत बार आया था। विश्व का सबसे बड़ा चांदी का पात्र कहां पर है? सिटी पैलेस जयपुर में, सिटी पैलेस जयपुर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? हवा महल का निर्माण करवाया था सवाई प्रताप सिंह ने। किसने करवाया था? सवाई प्रताप सिंह ने दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 43, मुगल, यूरोपीय एवं राजपूत स्थापत्य कला का अद्भुत समन्वय मुबारक महल स्थित है। तो बात यहां पर मुबारक महल की हो रही है और मुबारक महल है आपका जयपुर में। कहां पर है? जयपुर के अंदर। मुबारक महल कहां पर है? जयपुर के अंदर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन, अनेक खिड़कियों और झरोखों से सुसज्जित खेतड़ी महल के बहुमंजिले भव्य भवन में लखनऊ की भूल भुलैया और जयपुर के हवा महल की झलक देखी जा सकती है। शेखावाटी के इस हवा महल का निर्माण खेतड़ी के महाराजा भोपाल सिंह ने ग्रीष्मकालीन विश्राम स्थल के रूप में करवाया था। यह अद्भुत महल कहां स्थित है? तो अब कहीं पर भी बताओ, चारों के चारों ऑप्शन गलत है। यह है कहां पर? नीम का थाना में, जिला, समझ गए? तो इसका याद रखना है, नीम का थाना में खेतड़ी महल। नेक्स्ट है, जोगी महल स्थित है। जोगी महल कहां पर है? जोगी महल है रणथंभौर में। जोगी महल रणथंभौर में, ऑप्शन है सही रहेगा। नेक्स्ट, चित्तर पैलेस के नाम से प्रसिद्ध है। चित्तर पैलेस के नाम से प्रसिद्ध है चित्तर पैलेस। जो पत्थर लगा हुआ है उसकी वजह से चित्तर पैलेस कहा जाता है और यह है उमेद भवन पैलेस है। The option सही रहेगा। उमेद भवन पैलेस वर्तमान में तीन भागों में बटा हुआ है, जहां से क्वेश्चन आया था। पहला भाग होटल है, दूसरा भाग राज परिवार के रहने के लिए, तीसरा भाग घड़ियों का संग्रहालय है। समझ गए? तो तीन भागों में बटा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा संप्रदाय निर्गुण उपासक नहीं है? निर्गुण उपासक कौन सा संप्रदाय नहीं है दोस्तों? जसनाती, दादू, रामसनेही और नाथ। नाथ नहीं है। ऑप्शन दे यहां पे सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, पशुपति संप्रदाय के संस्थापक, पशुपति संप्रदाय के संस्थापक थे लकुलिश। ऑप्शन ए सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, सन्यासियों का सुल्तान किसे कहा जाता है? सन्यासियों का सुल्तान जिनकी मुख्य दरगाह मस्जिद है वो नागौर में, कौन है? हमीदुद्दीन नागौरी। कौन है? हमीदुद्दीन नागौरी दोस्तों। नेक्स्ट, संत पीपा के अनुसार मोक्ष का साधन क्या है? संत पीपा के अनुसार मोक्ष का साधन क्या है दोस्तों? बता दीजिए दोस्तों, क्या है? भक्ति। ऑप्शन है सही रहेगा। एक चीज देखिए, Kuchaman Online Classes जो ऐप है उस ऐप पर संपूर्ण कोर्स, चाहे आप किसी भी भर्ती की तैयारी कर रहे हो, संपूर्ण कोर्स अवेलेबल है, जिनके अंदर कंप्लीट रिकॉर्ड क्लासेज आपको मिलेगी।
क्लास नोट्स मिलेंगे, एमसीक्यू यानी क्वेश्चन आंसर मिलेंगे और साथ में मॉडल पेपर मिलेंगे। ये सभी चीजें आपको यहां पर देखने को मिलेंगी। तो जो भी साथी वर्तमान में राजस्थान की प्रतियोगी परीक्षाएं जिनमें मुख्य रूप से आपकी सीटी है, टेंथ, टेंथ प्लस टू और स्नातक स्तर, पशु परिचर भी है, पीएसटीसी है, पीटीटी है, रीट है, सेकंड ग्रेड है, तो इनके कोर्स उपलब्ध है। आप तैयारी आज से शुरू करके बेहतर तैयारी के साथ आगे बढ़ सकते हैं। ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जहां से आप ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। बाकी जो ये 9000 क्वेश्चन हम कर रहे हैं, ये 9000 क्वेश्चन है, इनकी पीडीएफ भी आपको Kuchaman Online Classes ऐप पर मिलेगी, जहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती के गुरु कौन थे? कौन थे साथियों? ये रहे हजरत शेख उस्मान हारूनी, हजरत शेख उस्मान हारूनी। नेक्स्ट, संत जाम्भोजी का जन्म चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में जन्माष्टमी के दिन पीपासर गांव में हुआ था। पीपासर किस जिले में है? जाम्भोजी विश्नोई संप्रदाय के संस्थापक, जिन्होंने 29 नियम दिए और इनका मुख्य धार्मिक स्थल है मुकाम, और मुकाम है बीकानेर में। कहां पर है? बीकानेर में समाधि स्थल। और पीपासर की बात करते हैं, पीपासर है नागौर में। कहां पर है? नागौर के अंदर। नेक्स्ट है कि संप्रदाय की शब्दवाणियां गाने वाले को गायना कहा जाता है। गायना किसको कहा जाता है दोस्तों? बिश्नोई संप्रदाय की जो शब्दवाणियां उनको जो गाता है उसे गायना कहा जाता है। नेक्स्ट है, खेजड़ी वृक्ष की पूजा किस पर्व पर की जाती है? तो खेजड़ी वृक्ष की पूजा होते है दशहरे पर। ब ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, ईस्टर का त्योहार क्यों मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ईस्टर का त्योहार क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इस दिन ईसा मसीह पुनर्जीवित हुए थे, इस वजह से। तो द ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, गुड़ला का त्योहार कब मनाया जाता है? गुड़ला का त्योहार कब मनाया जाता है दोस्तों? ये रहा चैत्र करसन अष्टमी को। गुड़ला का त्योहार चैत्र करसन अष्टमी। गुड़ला का त्योहार कहां का प्रसिद्ध है? तो सीधा सा याद रखना मारवाड़ का। कहां का? मारवाड़ का। नेक्स्ट है, राजस्थान के कौन से क्षेत्र में चैत्र चैत्र शुक्ल पंचमी को गुलाबी गणगौर मनाई जाती है? गुलाबी गणगौर कहां की प्रसिद्ध है? नाथ द्वारा की। कहां की? नाथ द्वारा की। नेक्स्ट, श्राद्ध पक्ष आता है। श्राद्ध पक्ष, श्राद्ध पक्ष भाद्रपद महीने की पूर्णिमा को शुरू होता है। तो ये रहा भाद्रपद शुक्ल पूर्णिमा से आश्विन करसन अमावस्या तक, यानी कि ऑप्शन ब सही रहेगा। नेक्स्ट।
पर्युषण पर्व का संबंध किस धर्म से है? पर्युषण पर्व है जैन धर्म का। किनका है? जैन धर्म का। द ऑप्शन सही रहेगा। भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से एकादशी तक किस मेले का आयोजन होता है? भाद्रपद शुक्ल द्वितीया, बाबारी बीज। चर्चाओं में है साथियों, बाबारी बीज यानी कि रामदेव जी का जन्म हुआ था। कहां? उडू काश्मीर, शिव बाड़मेर में। तो यह बाड़मेर में हुआ था, उडू काश्मीर बाड़मेर में वर्तमान में बना हुआ है, काश्मीर की वजह से चर्चाओं में। ऑप्शन एस सही रहेगा। रामदेव जी का मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से एकादशी तक लगता है। नेक्स्ट, भाद्रपद कृष्ण नवमी को किस lok devta का मेला लगता है? किनका लगता है दोस्तों? गोगा जी का। ब ऑप्शन रही सही रहेगा। थोड़ा सा नोट कर लेना, भाद्रपद के कृष्ण पक्ष में गोगा जी का ही मेला लगता है दोस्तों। नेक्स्ट, मांदल, थाली, डमरू वाद्य के साथ किया जाने वाला लुम्बर नृत्य का संबंध किससे है दोस्तों? बताइए। मांदल, थाली, डमरू वाद्य के साथ किया जाने वाला नृत्य है लुम्बर, और लुम्बर का संबंध किससे है? रायका या रेबारी जाति से। ब ऑप्शन सही रहेगा, लुम्बर रेबारी जाति का है। नेक्स्ट, चक्री नृत्य का संबंध किस जनजाति से है? यह क्वेश्चन बहुत अच्छा है दोस्तों। कंजर जनजाति का है चक्री नृत्य, स ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट, इंडोनी, पणियारी, बागड़िया और संकरिया नृत्य का संबंध किससे है? ये चार नृत्य हैं, चारों इंपॉर्टेंट है, और ये कालबेलिया जनजाति के नृत्य हैं। किनके हैं? कालबेलिया जनजाति के नृत्य। खेरवाड़ा, उदयपुर, डूंगरपुर क्षेत्र में भील व मीणाओं द्वारा किया जाने वाला नृत्य जिसमें एक बड़ा खंबा जमीन पर रोपकर उसके सिर पर नारियल बांध दिया जाता है तथा स्त्रियां छड़ी से नारियल प्राप्त करने वाले पुरुषों को पीटती है। कौन सा नृत्य है ये? ये नृत्य है खेल नृत्य। स ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट, नमदे कहां बनाए जाते हैं? बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन आया है, नमदे कहां के प्रसिद्ध है? एक तो कंफ्यूज कहां होता है, एक तो नाम आया नमदे, एक नाम आता है गलीचा।
नमदे तो टोंक के हैं, गलीचे हैं बीकानेर के। ये दिमाग में ठान लो, दिमाग में सेट कर लो। प्यारे से क्वेश्चन बनते हैं, अच्छा सा क्वेश्चन आता है एग्जाम में, समझ गए? तो यहाँ पे आपका सही रहेगा नमदे हैं टोंक के प्रसिद्ध, सही ऑप्शन। नेक्स्ट, बादला उद्योग कहाँ विकसित अवस्था में है? जोधपुर में। कहां पर है? जोधपुर के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोटे का कार्य कहां का प्रसिद्ध है? गोटे का कार्य कहां का? जयपुर का। तो ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में लेरिया कहां का प्रसिद्ध है? लेरिया भी कहां का है? जयपुर का। कहां का है? जयपुर का। नेक्स्ट, पोमचा किस जिले का प्रसिद्ध है? पोमचा भी कहां का है? जयपुर का। पोमचा भी कहां का है? जयपुर का। नेक्स्ट है, आकोला चित्तौड़गढ़ किसका प्रमुख के अंदर है? किसका है? दाबू प्रिंट का। आकोला चित्तौड़गढ़ दाबू प्रिंट का प्रमुख के अंदर है। नेक्स्ट है, ब्लू पोट्री के लिए कौन सा स्थान प्रसिद्ध है? कौन सा है? जयपुर दोस्तों। कौन सा स्थान है? जयपुर। नेक्स्ट है, उस्ताकला कहां की प्रसिद्ध है? उस्ताकला बीकानेर की। कहां की है? बीकानेर की। नेक्स्ट है, कागजी बर्तन बनाने का प्रमुख केंद्र कहां पर है? अलवर में। कागजी बर्तन अलवर में बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शोक सूचक पगड़ी का रंग कैसा होता है? सफेद। शोक सूचक पगड़ी का रंग सफेद होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेरिये की धारियां जब एक दूसरे को काटती हुई बनाई जाती है तो उसे क्या कहा जाता है? उसे कहते हैं मोठड़ा। क्या कहते हैं? मोठड़ा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवाह के अवसर पर भील दुल्हन द्वारा प्रयोग में लिया जाने वाला पीला वस्त्र क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? पीरिया। क्या कहलाता है? पीरिया। नेक्स्ट, खिड़कियां पाक कहां की प्रसिद्ध है? कहां की है? जोधपुर की। ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट है, सेरिया जनजाति के पुरुषों द्वारा घुटने तक प्रयुक्त ली जाने वाली धोती को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? पंछा कहते हैं। क्या कहते हैं? पंछा। नेक्स्ट, प्रतापशाही लेरिया किस स्थान का प्रसिद्ध है? प्रतापशाही लेरिया है जोधपुर का। कहां का है? जोधपुर का प्रसिद्ध है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इक्यासी है, राजशाही लेरिया किस स्थान का प्रसिद्ध है? राजशाही लेरिया है जयपुर का। कहां का है? जयपुर का प्रसिद्ध है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, पड़ियार मीणा राजस्थान के कौन से जिलों में निवास करते हैं? पड़ियार मीणा टोंक और भीलवाड़ा, साथ में थोड़ा शाहपुरा जोड़ लो। भीलवाड़ा में कम है, अब ज्यादा तो टोंक और शाहपुरा में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी जनजाति जीर्ण माता को अपनी देवी के रूप में पूजते हैं? कुलदेवी के रूप में कौन पूजते हैं? मीणा जनजाति। कौन सी जनजाति? मीणा जनजाति। नेक्स्ट है, राजस्थान की वह जनजाति जो अपराध करने से पूर्व है देवी देवताओं से आशीर्वाद लेती है, जिसे पाथी मांगना कहा जाता है। कौन सी जनजाति है? कंजर जनजाति। ब ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, राजस्थान की वह जनजाति जो अपना गुरु वाल्मीकि जी को मानती है, वाल्मीकि जी को अपना गुरु मानती है, सहरिया जनजाति। कौन सी जनजाति? सहरिया जनजाति। नेक्स्ट है, भील जनजाति द्वारा इस्तेमाल किया जाने वाला जंगली अनाज कहलाता है, क्या कहलाता है? कोदरा। क्या कहलाता है दोस्तों? कोदरा। नेक्स्ट है, भील जनजाति में स्त्रियों का काले पत्थरों का स्मारक कहलाता है, क्या कहलाता है? मातलोक या मातृलोक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आदिवासियों में सामूहिक सहयोग की परंपरा को क्या कहा जाता है? क्या कहते हैं? हलमा। आदिवासियों में सामूहिक सहयोग की परंपरा है उसे हलमा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? हलमा कहा जाता है दोस्तों। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 89, कौन सा संस्कार मनुष्य जीवन का अंतिम संस्कार माना जाता है? मनुष्य जीवन का अंतिम संस्कार कौन सा होता है? अंत्येष्टि होता है, यानी कि ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नब्बे, जन्म के समय एक आयोजन जिसमें पूजा के लिए गांव के कुएं पर एक शोभा यात्रा ले जाई जाती है, कौन सा होता है? वो होता है जलवा पूजन। ब ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन इक्यानवे, बेटी का पहला प्रसव होने पर उसके पीर वालू द्वारा जमाई व उसके साथियों को भेंट देना क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? यह कहलाता है कोथला। तो जो भी साथी हमारे साथ जुड़ रखे हैं इस वीडियो में और यहां तक आए हैं और जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, गलत बात। मैं इतना ही बोलता हूं कि साथियों, एक आपका लाइक है ना, वो कुछ नहीं करता, बस हमें यह लगता है कि आपने हमें सपोर्ट कर दिया, हमें विश्वास हो जाता है कि आप हमारी क्लासों को पसंद कर रहे हैं। इसलिए एक बार जो भी साथी यहां से हमारे साथ जुड़ चुके हैं, वीडियो को जल्दी से लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। 9000 पर्सन इसी प्रकार रहेंगे। PDF Kuchaman online classes app पर मिलेगी और ऐप पर अन्य कोर्स भी अवेलेबल है जिनको आप प्राप्त कर सकते हैं। मृत्यु पर घर से शमशान घाट ले जाते समय अर्थी की दिशा बदलने को कहा जाता है क्या? आदेटा। क्या कहते हैं? आदेटा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के किस क्षेत्र में सगाई को सगपण या टेवलिया कहा जाता है? सगपण या टेवलिया कहां पर? वांगड़ क्षेत्र में। कहां पर? वांगड़ क्षेत्र में कहते हैं दोस्तों। नेक्स्ट है, विवाहित अवयस्क कन्या को वयस्क होने पर उसे ससुराल भेजना क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? मुकलावा। ऑप्शन द सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हटजा गोरा पाचन है और दुर्ग है जाटारो, उक्ति किस दुर्ग के लिए प्रचलित है? किसके लिए है? भरतपुर दुर्ग के लिए। ऑप्शन एस सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छियानवे, किस युद्ध के बाद राणा कुंभा?
ने चित्तौड़गढ़ दुर्ग में विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। किस युद्ध के बाद? सारंगपुर युद्ध के बाद। सारंगपुर युद्ध में विजय के बाद दोस्तों। अगला क्वेश्चन, वह दुर्ग जिसका मार्ग कांटों व पत्थरों से परिपूर्ण हो कहा जाता है, क्या कहते हैं उसे? उसे एरण दुर्ग कहते हैं। क्या कहते हैं? एरण दुर्ग। क्वेश्चन नंबर 98, उड़ना राजकुमार पृथ्वीराज सिसोदिया की छतरी किस दुर्ग में स्थित है? कहां पर स्थित है दोस्तों? तो यह है कुंभलगढ़ दुर्ग में। ब ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट, भरतपुर दुर्ग के अष्टधातु का किवाड़ दिल्ली विजय से कौन लेकर आया था? कौन लेकर आया था दोस्तों? तो ये किवाड़ जो बात कर रहे हैं हम, ये कहां पर थे? चित्तौड़ दुर्ग में थे। चित्तौड़ से गए दिल्ली, दिल्ली से आए भरतपुर और वर्तमान में है भरतपुर में, और जवाहर सिंह इनको लेकर आए थे दोस्तों। नेक्स्ट, छत्र महल, अनिरुद्ध महल, रत्न महल, बादल महल, दूधा महल सभी किस दुर्ग में हैं? जल्दी से कमेंट कीजिए। फिर एक बार सभी साथियों से अनुरोध रहेगा, क्लास कैसी लगी कमेंट करना है, और आगे आपके लिए एक क्वेश्चन रहेगा एक टेस्ट के रूप में, उसका उत्तर आपको कमेंट करके देना है। और ये सभी किसमें है दोस्तों? तारागढ़ दुर्ग जो बूंदी वाला है ना, उसके अंदर ये सभी स्थित है। चलिए अगला क्वेश्चन जो आपके सामने लेकर आ रहा हूं मैं, वो देखिए दोस्तों। बीकानेर है सहजरासर, ये बीकानेर के अंदर जगह है। ये क्यों प्रसिद्ध है वर्तमान में, चर्चाओं में है, क्यों प्रसिद्ध है? एक बार नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करके बता दो मेरे को। सभी साथियों को कमेंट करना है, और 100 में से कितने क्वेश्चन आपने यहाँ पे सही अटेंड किए हैं वो भी आपको कमेंट करके बताना है दोस्तों। जिन साथियों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, एक बार सभी साथी अब लाइक कर दीजिए और सभी अपने दोस्तों के पास सोशल मीडिया के माध्यम से शेयर कीजिए। और जो भी नए मित्र हमारे साथ जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन में ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें। Kuchaman Online Classes ऐप है, उस पर संपूर्ण कोर्स अवेलेबल है। जो ऐप का लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में, ऐप को डाउनलोड करो, स्टोर में जाओ और सभी कोर्स है उनको प्राप्त कर सकते हो। सभी साथियों को बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद, जय भारत।